Hello everyone, welcome back. आज हम कुछ प्रतिदिन बोले जाने वाले इंपॉर्टेंट हिंदी सेंटेंसेज का अंग्रेजी सीखेंगे। ऐसे हिंदी वाक्य जिनको हम सुबह से लेकर शाम तक अपने दैनिक दिनचर्या में बोलते रहते हैं, तो उन हिंदी वाक्यों को अगर हमको अंग्रेजी में बोलना होगा तो कैसे बोलेंगे, एक एक करके हम देखते हैं। आज का पहला हिंदी सेंटेंस है कि मेरी गलती ढूंढना बंद करो। तो अक्सर होता है कि एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति की अक्सर गलती ढूंढता है, अच्छाई नहीं ढूंढता है। तो अगर इसी वाक्य को कहना है कि मेरी गलती ढूंढना बंद करो, तो इसका अनुवाद क्या होगा? तो सबसे पहले हम इस सेंटेंस का नेचर देखेंगे, यह किस टेंस से रिलेट कर रहा है या किस सेंटेंस से रिलेट कर रहा है। तो यह जो देखिए दिया है कि बंद करो, यह इम्पेरेटिव यानी आदेशित किया जा रहा है, चाहे सुझाव दिया जाएगा। तो आदेश देना या सुझाव देना इम्पेरेटिव सेंटेंस में आता है। तो इम्पेरेटिव सेंटेंस में सबसे पहले हम वर्ब लिखेंगे। तो बंद करो, बंद करो का मतलब हो गया स्टॉप। क्या बंद करो? तो अब दिया है ढूंढना, यानी जैसे ही यह लग गया उसके बाद हमको इस जिरंड को लगाना है, ना नेनी करके आया है तो वह जिरंड फॉर्म में प्रयोग होगा। तो ढूंढना, तो ढूंढना की अंग्रेजी होगा find, F I N D, और जैसे ही जिरंड फॉर्म में जाएगा वह I N G लग जाएगा उसमें। तो स्टॉप फाइंडिंग, अब क्या ढूंढना बंद करो? तो मेरी गलती, तो मेरी गलती की अंग्रेजी हो जाएगी माई फॉल्ट। ये हो गया स्टॉप फाइंडिंग माई फॉल्ट, कि मेरी गलती ढूंढना बंद करो। अगला सेंटेंस है कि मैं हिल भी नहीं सकता। तमाम ऐसे जगह जैसे ट्रेन में यात्रा कर रहे हों, कहीं मेला में गए हुए हों, तो ऐसे जगह पे अक्सर इतनी भीड़ होती है कि वहाँ हिलना मुश्किल होता है। तो उस सेंटेंस के लिए जैसे दिया है कि मैं हिल भी नहीं सकता, तो यह कैन के यूज में है, यानी मॉडल ऑक्सिलरी जो कैन है उसके यूज के तहत यह प्रयोग होना है। तो मैं हिल भी नहीं सकता, इसमें सबसे पहले हम सब्जेक्ट लिखेंगे तो आई, उसके बाद मॉडल ऑक्सिलरी, तो यहाँ लिख देंगे कैन, और नॉट है तो इसी में कांट कर सकते हैं या कैन नॉट, दोनों में से कोई भी लिख सकते हैं। कैन नॉट लिखेंगे तब भी सही है और कांट लिखेंगे तब भी सही है, दोनों सही है। तो हो गया मैं हिल भी नहीं सकता, आई कांट, उसके बाद हो जाएगा इवन, इवन का मतलब यहाँ भी, उसके बाद हिलना, तो हिलना की अंग्रेजी हो जाएगा move. I can't even move, मैं हिल भी नहीं सकता। इस सेंटेंस का अंग्रेजी अनुवाद ये होगा। अगला सेंटेंस है कि यह पहले से ज़्यादा आसान है। अगर अक्सर कोई सवाल अगर हम हल, हल कर रहे हों तो पहले वाला अगर हल किए हों तो और डिफ़िकल्ट लगा हो, उसके बाद अगर हम हल करते हैं तो अगर उसी रूल पे है तो कहते हैं पहले से आसान लग रहा है। चाहे कभी कोई उससे आसान मिल गया तो उस सेंटेंस के लिए दिया है कि यह पहले से आसान है, तो यह कंपैरेटिव डिग्री में है। तो यहाँ लिख देंगे it is और आसान, आसान की अंग्रेजी हो जाएगा simple, S I M P L E. और कह रहा है कि पहले से ज़्यादा आसान है, तो अधिक आसान है तो कंपैरेटिव डिग्री में लिखेंगे तो सिंपलर हो जाएगा। और उसके बाद तुलना करने वाला शब्द होता है देन, और पहले से तो यहाँ बिफोर लिख देंगे, हो गया। It is simpler than before, कि यह पहले से ज़्यादा आसान है। उसी प्रकार अगला सेंटेंस है कि मुझे कम मत समझना, यानी अक्सर कभी-कभी कोई किसी को धमकी दे देता है तो अभी कहता है कि ऐसा है कि मुझे कम मत समझना। तो इस सेंटेंस का अगर अनुवाद बनाना होगा तो इसको क्या करेंगे, मुझे कम मत समझना। तो यहाँ पर भी दे रहा है इंपेरेटिव सेंटेंस में मुझे कम मत समझना, तो नेगेटिव सेंटेंस है इंपेरेटिव का, तो लिखेंगे डोंट। और कम समझना का होता है अंडर एस्टिमेट, अंडर एस्टिमेट, और उसके बाद दिया है मुझे, तो मी, यानी मुझे कम मत समझना, डोंट अंडर एस्टिमेट मी, इसका अनुवाद ये हो जाएगा। अगला सेंटेंस है कि मैं उससे दोस्ती कर लिया, यानी किसी व्यक्ति से दोस्ती करना, उससे जान पहचान बढ़ा, बढ़ाना है, तो उसी तरह कह रहा है कि मैंने उससे दोस्ती कर लिया, तो ये हो जाएगा आई, और दोस्ती करना का होता है बी फ्रेंड, ये हो गया आई बी फ्रेंड, और पास्ट इनडिफिनिट है तो बी फ्रेंडेड हो जाएगा। और उससे तो यहाँ हिम या हर जो भी होगा उसको लिख सकते हैं। अगर लड़की है तो हर कर सकते हैं, लड़का है तो हिम कर सकते हैं, दोनों में से कोई लगा सकते हैं। अब अगले सेंटेंस को देख रहे हैं, दे रहा है कि मैं बस यूँ ही पूछ रहा था। अक्सर कभी बात करते रहते हैं तो उस समय आप क्यों पूछ रहे हैं, तो कहते हैं कि बस यूँ ही पूछ रहा था। तो मैं बस यूँ ही पूछ रहा था। अगर इस सेंटेंस का अनुवाद बनाना होगा तो लिखेंगे यह, अब सेंटेंस देखेंगे तो यह पास्ट कंटिन्यूअस से रिलेट कर रहा है कि मैं बस यूँ ही पूछ रहा था, तो आई वाज, उसके बाद बस यूँ ही, इसके लिए केवल हम जस्ट का प्रयोग कर देंगे, आई वाज जस्ट, और पूछ रहा था तो आस्किंग, ये हो गया आई वाज जस्ट आस्किंग, मैं बस यूँ ही पूछ रहा था। इस सेंटेंस का अनुवाद ये हो जाएगा। अगला दिया है कि ये महंगाई जान ले रही है। आजकल जो महंगाई है वह एकदम चरम पे है, तो इस सेंटेंस को देखिए, दे रहा है कि यह महंगाई जान ले रही है। अगर इस सेंटेंस को बनाना होगा तो क्या करेंगे, क्योंकि आज की जो महंगाई है वह आसमान छू रही है, तो इस सेंटेंस के लिए हम क्या कर सकते हैं, ये महंगाई जान ले रही है, तो यहाँ लिख देंगे कि दिस, और यहाँ हो जाएगा डेयरनेस is और ये हो जाएगा किलिंग, कि यह महंगाई जान ले रही है। हो गया डेयरनेस, डेयर मतलब महंगा, डेयरनेस मतलब महंगाई, तो दिस डेयरनेस इज किलिंग। अब अगले सेंटेंस पे आते हैं। दिया है कि उसने कुछ गलत नहीं किया था, यानी कभी-कभी होता है कहते हैं कि जो वह काम किया सही किया था, यानी उसने जो भी किया उसने कुछ गलत नहीं किया। इस सेंटेंस का अनुवाद क्या हो सकता है? तो उसने जो कुछ किया गलत नहीं किया था, तो उसने कुछ गलत नहीं किया था, इस सेंटेंस के लिए हो जाएगा तो ही हैड डन, उसने जो भी किया था वह गलत नहीं था, या उसने कुछ भी गलत नहीं किया था, तो ही हैड डन और कुछ नहीं तो यहाँ लिख देंगे नथिंग, और गलत के लिए हो जाएगा wrong, W R O N G. तो उसने कुछ गलत नहीं किया था, इस सेंटेंस का अनुवाद हो गया कि he had done nothing wrong. अगला दिया है कि इत्तेफाक से मैं उसे जानता हूँ। कभी-कभी होता है किसी व्यक्ति की चर्चा हो रही है तो उस समय कहते हैं हाँ मैं, मैं भी शायद उसे जानता हूँ, तो इत्तेफाक से मैं उसे जानता हूँ। तो इत्तेफाक से, इत्तेफाक से के लिए होता है को इंसिडेंटली, को और इंसिडेंटली, ये हो गया को इंसिडेंटली, इत्तेफाक से। उसके बाद मैं उसे जानता हूँ, प्रेजेंट इंडिफिनिट में है तो आई और ये हो गया नो और ये हो गया हिम, इत्तेफाक से मैं उसे जानता हूँ। तो इस तरह से हम ऐसे सेंटेंस का अनुवाद आसानी से कर सकते हैं। तो आशा करते हैं यह वीडियो आपको समझ में आया होगा। समझ में आया होगा तो निश्चित रूप से वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल पर नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। Thank you.